नमस्कार दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर रेलवे की तरफ से जो कोरिजेंटम एंड अमेंडमेंट नंबर थ्री डाला गया है आरआरसी लेवल वन यानी कि ग्रुप डी एग्जाम के लिए, तो दोस्तों उसमें यहाँ पर बहुत सारे छात्रों को यहाँ पर नुकसान होने वाला है। स्पेशली वो छात्रों को जो यहाँ पर जो कलर ब्लाइंडनेस के शिकार हैं, यानी कि जिनके कलर ब्लाइंडनेस वाली जो बीमारी है उनके लिए यहाँ पर बहुत बुरा है। चलिए मैं आपको ऑफिशियल यहाँ पर सब कुछ बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपके सामने ये ऑफिशियल नोटिस खोल रखा है जो आपके डाला गया था। अब यहाँ पर दोस्तों आप क्लेरिफाई रूप से देख सकते हैं कि यहाँ पर जो मेडिकल स्टैंडर्ड है उसको यहाँ पर चेंज किया गया है। अब दोस्तों मेडिकल स्टैंडर्ड कितना इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए मेडिकल स्टैंडर्ड क्या है कि भाई हर पोस्ट के लिए एक अलग मेडिकल क्राइटेरिया होता है। भले ही आपके सौ में से सौ मार्क्स आए हों, लेकिन दोस्तों अगर आपका मेडिकल स्टैंडर्ड लो है, है ना, जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है और आपका मेडिकल स्टैंडर्ड लो है, तो भले आपने सौ में से सौ अंक प्राप्त किए हों, आपको रेलवे ज्वाइनिंग नहीं देगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो <clears throat> मेडिकल स्टैंडर्ड है उसमें रेलवे ने परिवर्तन किया है बहुत सारी पोस्टों के लिए। तो चलिए मैं आपको कंपैरिजन करके बताता हूँ कि पहले जो आपका मेडिकल स्टैंडर्ड था हर पोस्ट के लिए वो कैसा था और अब कितना है। तो चलिए मैं ऑफिशियली जो दो हज़ार उन्नीस में जो आपका सेंट्रलाइज नोटिफिकेशन आया था वो यहाँ पर खोल लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने ऑफिशियली नोटिफिकेशन यहाँ पर खोल रखा है। ये जो आपके सामने है ये आपका नया नोटिस है, ये वाला जो है वो आपका नया नोटिस है और ये आपके सामने है जो आपका पुराना है, यानी कि दो हज़ार उन्नीस में जो सेंट्रलाइज नोटिफिकेशन है वो आपका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रत्येक जो कैटेगरी है उसमें क्या यहाँ पर चेंजेस किए गए हैं। तो एक मिनट मैं थोड़ा सा इसको थोड़ा सा डाउन कर लेता हूँ ताकि दोनों आपको एक साथ यहाँ पर दिख सकें, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर जो है दोनों एक साथ आपको दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर आप क्लेरिफाई रूप से यहाँ पर चेंजेस देख सकते हैं कि पहले जो असिस्टेंट वर्कशॉप थी इस पोस्ट के लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड रखा था दोस्तों वो यहाँ पर रखा था सी वन। अब देखो मेडिकल स्टैंडर्ड कैसे आपके होते हैं मैं आपको दिखा दूं। सबसे अच्छा मेडिकल स्टैंडर्ड होता है ए वन, उसके बाद में होता है आपका ए टू, उसके बाद होता है ए थ्री, उसके बाद होता है आपका बी वन, उसके बाद होता है बी टू, उसके बाद होता है सी वन, उसके बाद होता है सी टू। यानी कि जिसका मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन है वो सारी पोस्टों के लिए एलिजिबल है, जिसका ए टू है वो ए टू से छोटे यानी कि आपके A three, A B one, B two इन सब पोस्ट के लिए एलिजिबल है। जिसका मेडिकल स्टैंडर्ड ए थ्री है वो ए थ्री के साथ साथ आपका बी वन, बी टू ऐसे इस प्रकार इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकता है, उनके लिए ज्वाइनिंग ले सकता है। अब यहाँ पर आप देखिए भाई जिसका मेडिकल स्टैंडर्ड सी वन था, है ना, तो उसके लिए जो वो पोस्ट थी ना असिस्टेंट वर्कशॉप, उसको दोस्तों यहाँ पर नहीं लिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड लिया है, यानी कि दोस्तों आपका बी वन है, उसके बाद आएगा बी टू, उसके बाद आएगा सी वन, यानी कि सी वन से मेडिकल स्टैंडर्ड को उठाकर बी वन में डाल दिया है। यानी कि जिन छात्रों का कलर ब्लाइंडनेस है उनको मेडिकल स्टैंडर्ड मिलता है बी टू एंड बिलो, ठीक है, बी टू एंड बिलो उनको मिलता है। अब यानी कि इस छात्र का अगर कलर, कलर ब्लाइंडनेस है तो इसको सी वन है तो ये उस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल था, लेकिन दोस्तों अब वो असिस्टेंट वर्कशॉप के लिए यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकता, इनको उसको ये पोस्ट नहीं मिलेगी। ऐसे ही अगर हम आगे देखें तो देखो वापस अगर हम ये सी वन वाली पोस्ट देखें जिसका नाम है असिस्टेंट डिपोट स्टोर, इसमें देखिए मेडिकल स्टैंडर्ड सी वन था, लेकिन अब दोस्तों इसका मेडिकल स्टैंडर्ड कर दिया है बी वन, यानी कि ये भी जो पोस्ट है जो कलर ब्लाइंडनेस वाले छात्र हैं, यानी जिनका भी मेडिकल स्टैंडर्ड लो है, उनके उनके हाथ से यहाँ पर छीन ली गई है। आगे यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखिए ये बी टू थी, यानी कि असिस्टेंट ऑपरेशन इलेक्ट्रिकल, इसको भी दोस्तों छीन लिया गया है और बी वन कर दिया है। यानी कि यहाँ पर जो कलर ब्लाइंडनेस वाले छात्र हैं या जिनका मेडिकल स्टैंडर्ड लो था, उनके लिए एक बहुत बुरी खबर है कि उनको यहाँ पर देखो रेलवे में बहुत खामियाजा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर सीटें कम कर दी गई हैं, उच्च मेडिकल स्टैंडर्ड उनका कर दिया गया है। इसके अलावा बाकी सब सेम है। नीचे अगर हम आएँ तो यहाँ पर देखो ये आपके कर दिया गया है, यहाँ पर आप देखेंगे दस नंबर, तो यहाँ पर देखो पहले बी वन था, असिस्टेंट ट्रैक मशीन, उसको दोस्तों ए थ्री कर दिया गया है, यानी कि ए थ्री, ए टू और आपका बी वन इस प्रकार से होता है, तो बी वन से डायरेक्ट ए थ्री कर दिया गया है, है ना, ये चेंजेस किया गया है। इसके अलावा ये सेम है सारे। यहाँ पर देखिए वापस से असिस्टेंट टी एल ए सी जो होता है, है ना, वर्कशॉप में, इसमें सी वन थी, इसको दोस्तों बी वन कर दिया गया है, यानी कि ये भी पोस्ट आपके जो, आ, आ, जो आपके लो मेडिकल स्टैंडर्ड थे उनके हाथ से छिन गई है। बाकी दोस्तों जो पोस्ट है यहाँ पर, अब आपकी जो पोस्ट है वो यहाँ पर सेम है। अगर मैं आपके देखूँ सोलह और सत्रह तो बाकी सब सेम है। वहाँ यहाँ पर हॉस्पिटल असिस्टेंट है, इसको भी यहाँ पर चेंज किया गया है। हॉस्पिटल असिस्टेंट में पहले यहाँ पर सी वन था और ये भी यहाँ पर बी वन कर दिया गया है, यानी कि सी वन की पोस्ट यहाँ पर बहुत कम कर दी गई है और दोस्तों छात्रों को बहुत बड़ा खामियाजा यहाँ पर भुगतना पड़ेगा। सी वन की अगर हम अब करंटली यहाँ पर बात करें तो आप देख सकते हैं सी वन के लिए केवल यहाँ पर आप देखेंगे ये फोर्टीन नंबर है, इसके अलावा 14 नंबर कैटेगरी जो है वो है, इसके अलावा 15 नंबर कैटेगरी है वो है, यानी कि दो ही कैटेगरी यहाँ पर अब आपके सी वन कैटेगरी के लिए है, जबकि पहले आप देख सकते हैं एक आपके दो यहाँ पर है, इसके अलावा यहाँ पर तीन चार पाँच, यानी कि पास पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते थे जिनका मेडिकल स्टैंडर्ड लो है, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर केवल दो पोस्टों के लिए अप्लाई यहाँ पर किया जाएगा। तो आप सभी से मेरा निवेदन है कि जब आप ग्रेवेंसेस लगाएं, जो आपको जो लिंक दिया गया है अभी नोटिस डाल के, तो उसमें इस बात को भी ज़रूर आप उठाएं, नहीं तो दोस्तों हो सकता है कि आपका मेडिकल स्टैंडर्ड लो है और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी पोस्ट यहाँ पर उच्च मेडिकल स्टैंडर्ड को दे दी गई हैं। तो ऐसे में आप ये चीज़ भी ज़रूर यहाँ पर कंसर्न उठाएं कि मेडिकल स्टैंडर्ड जो पहले जो था नोटिफिकेशन में वही यहाँ पर रहने दिया जाए, उसमें कोई बदलाव ना किया जाए। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।